बीस Cooking tips आपको मास्टर शेफ बना सकता है। सबसे पहले Cooking tips है, बिरयानी बनाते वक्त बिरयानी में खड़े मसाले को कूट कर डालें, इससे बिरयानी में मसाले का फ्लेवर उभर कर आएगी। नेक्स्ट है, एक बार आटा गूंथ लेने के बाद अंत में घी डालकर उसे दोबारा गूंथ ले, इससे आटा जल्दी सूखता नहीं है। नेक्स्ट है, आटा गूंथते समय पानी के साथ थोड़ा दूध मिला लेने से रोटियां नरम और स्वादिष्ट बनती है। नेक्स्ट है, फटे हुए दूध से पनीर बना लेने के बाद आप बचे हुए पानी से आटा गूंधे, तंदूरी चपाती बहुत नरम बनेगी। नेक्स्ट है, पनीर को नरम और करना हो तो गर्म पानी में नमक मिलाएं और उसमें पनीर को 10 मिनट के लिए रख दें। नेक्स्ट है, प्याज को फ्राई करने के दौरान उसमें हल्की सी चीनी मिला लेने से वो जल्दी ब्राउन हो जाती है। नेक्स्ट है, प्याज को काटने से पहले कुछ देर फ्रिज में रख दे, ऐसा करने से प्याज काटने के दौरान आंसू नहीं आएगी। नेक्स्ट है, चीज़ को कसने के दौरान वो चिपक जाती है, इससे बचने के लिए आप कद्दूकस करने वाले पर थोड़ा तेल लगा लें। नेक्स्ट है, ककड़ी या दाल के चीले बनाते वक्त बैटर में थोड़ा सा चावल आटा डालें, इससे कड़क और कुरकुरे बनेंगे। नेक्स्ट है, पकौड़ा बनाते वक्त पकौड़े के बैटर में थोड़ा सा चावल आटा डालें, इससे पकौड़ा कुरकुरे बनेंगे। नेक्स्ट है, भटूरे में खमीर उठाने के लिए उसमें सूखी ब्रेड चूरा करके मिलाए, जल्दी खमीर उठेगा। नेक्स्ट है, अदरक लहसुन का पेस्ट बनाने के बाद उसमें एक चम्मच नमक और एक चम्मच गर्म तेल डाल दे, इससे पेस्ट ज़्यादा समय तक ख़राब नहीं होगा। नेक्स्ट है, भिंडी की सब्ज़ी बनाते समय यदि भिंडी में चिपचिपापन लगे तो इसमें कुछ बूंदे नींबू का रस डालकर मिलाएं। नेक्स्ट है, यदि आप पापड़ को करारे ही रखना चाहते हैं तो पापड़ के डिब्बे में कुछ मेथी दाने रख दें। नेक्स्ट है, सब्जियों पर चिपकी गंदगी और बैक्टीरिया साफ करने की से फिटकरी के पानी का उपयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट है, खाना बनाते वक्त सेहत को स्वस्थ बनाए रखने के लिए कम तेल का इस्तेमाल कीजिए। नेक्स्ट है, ऑयल फ्री खाना बनाने के लिए कभी नॉन स्टिक का इस्तेमाल नहीं करें। नेक्स्ट है, तांबे के तले वाले बर्तनों का इस्तेमाल करें। नेक्स्ट है, पकौड़ी के लिए आटा मैदा से बनाया जाता है, लेकिन आप साबुत गेहूं के आटे से भी आटा बना सकते हैं। नेक्स्ट है और सबसे लास्ट है, अगर आप सब्जियों को उबाल रही हो तो उनके पानी को कभी भी फेंके नहीं। इस पानी का इस्तेमाल आप तरी वाली सब्जी या दाल बनाते वक्त कर सकती हैं। इस तरह से कुछ Cooking की टिप्स टिप्स एंड ट्रिक्स है। Thank you so much.